सो हेलो एवरीवन, आज का हमारा क्वेश्चन MADELUNG CONSTANT के ऊपर होने वाला है, ठीक है। बहुत सी स्टैंडर्ड बुक्स में भी देखा गया है, इवन जो भी एग्जामिनेशन हैं उनमें भी देखा गया है कि यहाँ पर आयनिक क्रिस्टल स्पेशली NaCl से क्वेश्चन बनते हैं और वहां पर वन डायमेंशन और थ्री डायमेंशनल सिस्टम के कोरस्पॉन्डिंग ही MADELUNG CONSTANT के बारे में इन जनरल डिस्कशन करा जाता है, ठीक है। तो आज का हमारा सवाल आपसे इसी चीज के ऊपर होने वाला है कि टू डायमेंशनल NaCl lattice पर, उस सिस्टम पर, उस क्रिस्टल सिस्टम पर MADELUNG CONSTANT की वैल्यू क्या होने वाली है। अब आप सोच रहे होंगे MADELUNG CONSTANT कैसे निकालते हैं, क्या चीज़ है। एक हल्का सा आइडिया मैं आपको यहाँ पर दे देता हूँ। जैसे कि वन डायमेंशन क्रिस्टल के लिए मान लीजिए, ठीक है, NaCl वाला सिस्टम हमारा है, फॉर रेफरेंस आयन मान लीजिए आप Na plus को ले रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ से first nearest neighbour, first nearest neighbour आपके क्लोरीन वाले हैं, ठीक है। मान लो सेंटर ऑफ Na plus से सेंटर ऑफ Cl negative का जो सेपरेशन है वो है R not, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट नियरेस्ट नेबर यानी कि ये दो जो दो Cl दिख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर इनकी वजह से जो कंट्रीब्यूशन रहेगा लैटिस एनर्जी में या फिर कह लो कोहेसिव एनर्जी में, ठीक है, या फिर सिंपली इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जीज का summation overall of all the neighbours, इस तरीके से, ठीक है, उसका कंट्रीब्यूशन हम इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप अभी देखने वाले हैं, ठीक है। ये था भाई फर्स्ट नियरेस्ट नेबर की वजह से, ठीक है, left chloride ion and right chloride ion, ठीक है। सिमिलरली नीचे सेकंड नियरेस्ट नेबर की वजह से, ठीक है, इधर और इधर एक एक आपको सोडियम दिखेंगे, ठीक है, और डिस्टेंस कितने में होंगे, two R two R naught, ठीक है। Similarly third nearest neighbour, fourth nearest neighbour and dot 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 dot, एक इनफाइनाइट सीरीज को चलने दो, ठीक है। तो यहाँ पर जब आप देख रहे होंगे टोटल आपके पास कुछ एनर्जी की वैल्यू इस तरीके से आएगी। ये एनर्जी कौन सी हमारी कोहेसिव एनर्जी कह लो, बाइंडिंग एनर्जी भी आप इसको कह सकते हो, या फिर लैटिस एनर्जी भी आप इसको कह सकते हो, ठीक है, ठीक है। तो इस तरीके से पूरी सिस्टम रहेगा आपका। यहां पर आप minus two E square by four pi epsilon naught R naught इस चीज को कॉमन ले सकते हो, ठीक है। इस चीज को कॉमन आप ले लेंगे अगर, तो आपके पास फैक्टर कुछ इस तरीके का बचता है, ठीक है। ये जो आपके पास सीरीज बच जाएगी ना उसके बाद, ये जो सीरीज है ये बेसिकली नेचुरल लॉग ऑफ टू की सीरीज है, ठीक है। तो टू एल एन टू ऐसा करके आपके पास यहाँ पे फैक्टर आ जाता है। अब इस चीज को बड़े ध्यान से देखना, E square upon four pi epsilon naught और are not. Are not क्या है? Are not आपका इंटर आयनिक सेपरेशन, इस पार्ट के साइड में जो भी CONSTANT होगा, ठीक है, उसी को हम MADELUNG CONSTANT बोलते हैं, और वो एक करेक्शन फैक्टर है, ठीक है, करेक्शन फैक्टर है बेसिकली वो, ओके। वन डायमेंशन के लिए टू एल एन टू हमारा रफली वन पॉइंट थ्री एट सिक्स के आसपास आता है, रफली वन पॉइंट थ्री नाइन इसको बोल देते हैं। वहीं पर थ्री डायमेंशन में अगर हम इसको देखें, ठीक है, सेम चीज को हम अगर थ्री डायमेंशन में देखें, ठीक है, थ्री डायमेंशन में, तो सिमिलरली यहाँ भी हम first nearest neighbour, second nearest neighbour, third nearest neighbour, इन सभी की वजह से एग्जैक्टली सिमिलरली कंट्रीब्यूशन देख सकते हैं, ठीक है। एंड फाइनली हमको uh, कुछ इस तरीके की सीरीज वहां पर मिलती है, ठीक है। तो ओवरऑल मैं बताऊं तो थ्री डायमेंशन में MADELUNG CONSTANT आपका होता है वन पॉइंट सेवन फोर सिक्स के आसपास, वन पॉइंट सेवन फाइव रफली आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो आज का अपना सवाल होने ही यही वाला है कि भाई साहब यहां पर टू डायमेंशन के केस में, ठीक है, for the case of two dimension, For the case of two dimension square lattice आपका MADELUNG CONSTANT की वैल्यू कितनी होगी। सिमिलरली आपको निकाल कर देखना है और आप चेक भी कर सकते हैं, most of the standard books में नहीं गिवन होता है। इवन अगर आप गूगल पर भी सर्च करते हैं तब भी डायरेक्टली उसकी वैल्यू आपको नहीं देखने को मिलती है, ठीक है। तो आप यहाँ पर जस्ट एक बार, अ, इसको कैलकुलेट करें, ठीक है। यू नेवर नो, पूछने लायक क्वेश्चन ये है, ठीक है, पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आप इसको एक बार कैलकुलेट करिए, ठीक है। फिर हम इसका डिस्कशन करते हैं कि भाई किस तरीके से क्या इसका आंसर आने वाला है, ठीक है। कुछ भी आपको डाउट है, बीच में कुछ भी आपको पूछना है कि कैसे करना है, कैसे क्या, तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, वहां पर डेफिनेटली आपके जवाब दिया जाएगा। एक तो हुआ ये सवाल, इसके साथ ही एडिशनली अगर आप क्वेश्चन ही करना चाहते हैं तो एक और क्वेश्चन आप कर सकते हैं। एडिशनल क्वेश्चन आपका रहेगा भाई ये, ये एडिशनल क्वेश्चन आपका रहेगा ये वाला, क्या भाई NaCl और CaCl, क्या NaCl और CaCl के लिए MADELUNG CONSTANT की वैल्यू सेम आती है, ठीक है। अब आपके मन में सडनली आ जाना चाहिए कि भाई MADELUNG CONSTANT निकालते वक्त हम कर क्या रहे थे, बेसिकली लैटिस एनर्जी को कैलकुलेट कर रहे थे, कोहेसिव एनर्जी या फिर बाइंडिंग एनर्जी को कैलकुलेट कर रहे थे, ठीक है, वाई द इलेक्ट्रोस्टैटिक, uh, इंटरेक्शंस वगैरह, ठीक है। तो बेसिकली हम यहाँ पर देखें तो नियरेस्ट नेबर सेपरेशन वगैरह जो थी, ठीक है, उन पर बहुत चीजें डिपेंड कर रही थी, ठीक है। और हमें पता है कि NaCl और CaCl का जो स्ट्रक्चर है वो अलग-अलग होता है, डिफरेंट काइंड ऑफ नेचर का होता है, ठीक है। बेसिकली, अ, इसको एफसीसी में हम काउंट करते हैं एंड CaCl को हम सिंपल क्यूबिक में काउंट करते हैं इन थ्री डायमेंशन, ठीक है। तो यहाँ पर आपको थ्री डायमेंशन में बताना है क्या इन दोनों का MADELUNG CONSTANT सेम आएगा। अगर सेम नहीं आएगा तो रेशियो क्या होगी, what will the ratio of MADELUNG CONSTANT of NaCl to the MADELUNG CONSTANT of CaCl, इसकी रेशियो क्या होगी। तो ये दोनों ही सवाल आज आपके लिए मैं पूछ-, लेकर आया हूं, तो आप इन दोनों का ही जवाब दे सकते हैं। एक तरीके से आपकी, अ, प्रैक्टिस भी हो जाएगी और काफी सारी चीजें यहाँ पर हैं जो हम नहीं देखने वाले, नहीं सीखने वाले। तो आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में अच्छे तरीके से इसके रिगार्डिंग, अ, आपका जो भी आंसर आ रहा है, जिस भी तरीके से आप, अ, सॉल्यूशन को डेवलप कर रहे हैं, वो सारी चीजें आप, अ, बिल्कुल अच्छे से मेंशन करिएगा, ठीक है। एंड देखते हैं भाई कि, अ, सबसे ज्यादा नंबर ऑफ करेक्ट आंसर्स कौन लोग देते हैं, ठीक है। Question of the day series हमारी काफी दिनों से चल रही है एंड एक क्लोज आई है उन लोगों पर जो कि करेक्ट आंसर दे रहे हैं, ठीक है। तो जल्दी से सभी लोग जाकर करेक्ट आंसर दीजिए, ट्राई करिए, सोल्व करिए, ठीक है। एंड मिलते हैं गाइस नेक्स्ट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन के साथ। आप सभी लोग भी कमेंट करके बता सकते हैं कि किस टॉपिक पर और कौन सा क्वेश्चन आप डिस्कस करना चाहते हैं, तो बिल्कुल वही टॉपिक और वही चीज आपके साथ डिस्कस बिल्कुल कर दी जाएगी। चलिए guys, thank you so much. तब तक के लिए आप सभी लोग क्वेश्चन सॉल्व करिए। जल्दी मिलते हैं लाइव। जय हिंद, जय भारत।